ये लुक जो आज मैंने क्रिएट किया है ना, ये थोड़ा सा इंडो वेस्टर्न लुक है। इंडियन में वेस्टर्न का थोड़ा सा तड़का मारा है। मैंने डेनिम की शर्ट के साथ लहंगा ट्राई किया है और बहुत ही अच्छा लुक निकल के आया। इस लुक को टीनेज गर्ल्स भी कर सकती हैं, मैरिड गर्ल्स भी कर सकती हैं, किसी भी एज ग्रुप के लोग इसको कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि टीनेज गर्ल्स इसको कर सकती है, कोई भी लड़की लेडीज़ इस मेकअप को कर सकती है। और बहुत ही अच्छा, मतलब जो ये मैंने एक्सपेरिमेंट किया था बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आया है। तो देख लेते हैं ये मेकअप लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है। Let's get started.
तो गाइस स्किन केयर मैंने ऑलरेडी कर लिया था और मैंने यहाँ पे लिया है ये ऑयल प्राइमर स्टे कुर्की का ये है और मेरी स्किन ड्राई है तो मैं इसलिए ऑयल बेस्ड प्राइमर यूज़ करती हूँ। आप अगर ऑयली स्किन है तो सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मैंने यहाँ पे फाउंडेशन यूज़ किया है वो है स्टे कुर्की का, शेड नंबर है ज़ीरो टू हनी। तो ये इस तरह की पंप पैकेजिंग में आता है जो कि काफ़ी कन्वीनियंट लगती है। मैंने डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पर इसको अप्लाई कर लिया है। इसकी कवरेज मीडियम टू लो है, मतलब लो टू मीडियम है, बहुत ज़्यादा हाई कवरेज नहीं है। मुझे हाई कवरेज चाहिए भी नहीं थी इसमें लुक के लिए। तो ये वेट ब्यूटी ब्लेंडर है, इससे मैं अब डैप डैप करके सारा अपना फाउंडेशन है वो पूरा अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। आपको इस तरीके से रगड़ना नहीं है, सिर्फ आपको डैप डैप करके ही इसको अप्लाई करना है अच्छे से। अंडर आई एरिया पे थोड़ा ध्यान से, ताकि क्रीज लाइन ना पड़े। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ये मेरे पास है ये कंसीलर है, लोकल मार्केट से मैंने इसको बाय किया था, ब्रांड में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मैंने सिर्फ अपने अंडर आई एरियाज़ पर कंसीलर लगाया है। अब मैंने यहाँ कलर करेक्टर यूज़ नहीं किया क्योंकि मेरा जो अंडर आई डार्क एरिया है, डार्क सर्कल्स है, वो बहुत कम हो गए हैं पहले से। आराम कर रही हूँ, काफ़ी टाइम से बेड रेस्ट पे हूँ, तो शायद उसका यही एक फ़ायदा हुआ है। बाकी तो यार वेट वगैरह वगैरह सब कुछ बढ़ गया है। तो मैंने कंसीलर इस तरीके से अप्लाई कर लिया है और कवरेज इसकी अच्छी है। अंडर आई एरिया पे आप ध्यान से कीजिए। उसके बाद आपको उसी वक्त ये लूज़ पाउडर है लैक्मे का, और मैंने अपने आईज़ को बेक कर लिया है ताकि जो फाउंडेशन है वो अच्छे से लॉक हो जाए। लूज़ पाउडर है ये, और जो क्रीज लाइन पड़ जाती है ना अंडर आई एरियाज़ पे, वो ना पड़े। अब पूरे फेस पे इस तरीके से चाहे तो ब्रश से अप्लाई कर सकते हैं, चाहे तो ब्यूटी ब्लेंडर से भी आप अप्लाई कर सकते हैं, पर ध्यान रहे जो वेट ब्यूटी ब्लेंडर है वो यूज़ ना करें, दूसरा यूज़ करें। नेक्स्ट मैंने यहाँ स्टार का ये कंसीलर है, अगेन मैंने इसको लिया है और जो अपने आई लीड्स है ना वहाँ पे अप्लाई करूँगी आई मेकअप के लिए। स्मूथ सरफेस मिल जाए तो इसको अप्लाई कर लूँगी और then मैं जो ब्यूटी ब्लेंडर पे हल्का सा लूज़ पाउडर लेके इसको अच्छे से सेट कर लूँगी। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है हुडा ब्यूटी का रोज़ गोल्ड पैलेट है, तो मैं यहाँ इस तरह वाला ब्राउन शेड पिक करूँगी और ये ब्रश है, पेंसिल ब्रश इसको बोलते हैं। इससे अपने जो क्रीज़ एरिया है ना उनको अच्छे से डिफ़ाइन करूँगी। सिर्फ क्रीज़ एरिया पे इसको अप्लाई करूँगी और ऊपर या नीचे अप्लाई नहीं करूँगी। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ये लाइट और डार्क ब्राउन शेड है वो लिया है। इससे पहले जो मैंने कलर अप्लाई किया है ना उसको, उसकी सरफेस को स्मूथ आउट करने के लिए हल्का हल्का क्रीज लाइन से ऊपर लेके जाएंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ये ब्लैक आई शेडो लिया है, इसको हम अपने जो आईलिड से वहाँ पे अप्लाई करेंगे पूरे पे, क्योंकि मुझे हल्का सा स्मोकी टच चाहिए था आई मेकअप के लिए। तो मैं इस तरीके से पूरे आईलिड्स पे इसको अप्लाई कर लूँगी। You can see जब आप ब्लैक कलर लगाते हैं आप किसी भी तरीके से ब्रश को चलाइए, don't worry. और नेक्स्ट मैं यहाँ पे काजल लिया है ग्रीन कलर का और उसको मैं इस तरीके से एज ए लाइनर एक लाइन ड्रॉ करूँगी। That's it, सिर्फ लाइन ड्रॉ करना। ये ट्रायंगल ब्रश है, इस पर हम ये आई शेडो लेंगे सेम कलर का और जो हमने काजल की लाइन ड्रॉ की है ना उसको हम स्मूथ आउट करेंगे, अच्छे से सेट करेंगे। इसे सेट भी हो जाएगी, पाउडर है तो, एंड इसको जो सरफेस इसकी है तो इसको हल्का हल्का ब्लेंड करेंगे ताकि ये हल्का हल्का थोड़ा सा ब्लेंड और मर्ज हो जाए, तो हल्का सा स्मोकी इफेक्ट मेरे को देखने के मिले। सेम काजल हम अपनी लोअर वाटर लाइन में अप्लाई करेंगे और आप देख सकते हैं जिससे कि लुक ना अलग ही लुक, बड़ा अच्छा लुक निकल के आया था। ये आई मेकअप ना मैंने एक्सपेरिमेंट किया था बट काफ़ी अच्छा था। और जो सेम ब्रश हमने ऊपर काजल को स्प्रेड करने में यूज़ किया है सेम वही लेंगे और लोअर वाटर लाइन पे इस तरीके से इसको स्मर्ज करेंगे काजल को, तो then हमारी आईज़ थोड़ी बड़ी भी हो जाएगी और काफ़ी सुंदर लगेगी और लुक बड़ा क्यूट आएगा। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एस आर एफ का कंसीलर लिया है, पाउडर सॉरी कंटोर लिया है, पाउडर कंटोर हम करेंगे। मुझे पता नहीं क्यों पाउडर कॉन्टोर पसंद है, क्रीमी कॉन्टोर पसंद है, जबकि मेरा स्किन ड्राई है तो मुझे दूसरा करना चाहिए क्रीम वाला, बट मैं ये करती हूँ। अपवर्ड डायरेक्शन में एंड लोअर डायरेक्शन में इस तरीके से स्प्रेड करेंगे, मर्ज करेंगे ताकि शार्पर लुक निकल के आए। और आप देख सकते हैं फेस थोड़ा शार्प नज़र आ रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये आई मेकअप, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था। नोज़ की भी हम थोड़ी थोड़ी कॉन्टोरिंग करेंगे, आप देख सकते हैं दोनों साइड सरफेस को इस तरीके से, एंड then नीचे की तरफ इस तरीके से मर्ज कर देंगे। नोज़ थोड़ी शार्प हो जाएगी। मेरी नोज़ वैसे ही इतनी मोटी नहीं है तो ठीक है। एन वाई बी का मैंने यहाँ पे ये ब्लश लिया है। ब्लश अगर ज़्यादा हो जाए तो अपने पीछे यहाँ पे पाम के पीछे हल्का सा डैप कीजिए और फिर इस तरीके से अगर आपको थोड़ा शार्प चाहिए तो आप अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरीके से कीजिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आएगा। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ये नायका का न्यूड कलर लिपस्टिक लिया है, बुलेट लिपस्टिक लिया है। आज मेरा मन नहीं था लिक्विड लिपस्टिक के लिए, स्मोकी आइज़ है तो लिप्स हम थोड़ा सा न्यूड ही रखेंगे। और ये काफ़ी अच्छा लुक निकल गया डेनिम के साथ, ये आई मेकअप परफेक्ट जा रहा है। तो मैंने अपना लिपस्टिक वियर कर लिया है। एक वक्त था जब लिपस्टिक लगाना बहुत डर लगता था, लिपस्टिक लगानी तक नहीं आती आज से तीन या चार साल पहले। और आज देखिए मैं यूट्यूब पे makeup tutorial बना रही हूँ। वही बात है ना, हमेशा सीखते रहना चाहिए। काफ़ी टाइम बाद मैंने मेकअप सीखा, बट जब सीखा तो काफ़ी अच्छे तरीके से सीखा। फ़ैन ब्रश लेंगे, सॉरी उससे पहले हम हमारा जो आई ब्राउज़ है उनको फिल करेंगे। एस आर एफ का ये आई ब्राउज़ पैलेट है। सबसे पहले स्पूली से इस तरीके से आई ब्राउज़ को सेट कर लेंगे, कोम कर लेंगे, थोड़ा सा सेट हो जाती है। अब black and dark brown colour लेंगे ब्रश पर और हमारी आई ब्राउज़ को हम अच्छे से सेट कर लेंगे। और मेरे आई ब्राउज़ के हेयर ब्लैक हैं तो मैं थोड़ा ब्लैक कलर ही प्रेफर करती हूँ, हल्का ब्राउन। देखिए बड़ा नेचुरल सा रखा है, बहुत ज़्यादा नहीं किया है। इसके बाद हम करेंगे नायका का हाइलाइटर। ये मेरा फेवरेट प्रोडक्ट है पूरे मेकअप किट में और काफ़ी अच्छा है। फ़ैन ब्रश लेंगे और इस तरीके से जो कलर हो या फिर मैं तो सारे पे इस तरीके से ड्रैग कर देती हूँ और हाइलाइटर इस तरीके से यूज़ कर लेती हूँ। काफ़ी अच्छा हाइलाइटर है ये। वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, हाँ हालांकि महंगा आता है, पाँच सौ छः सौ का आता है, बट बहुत टाइम चल जाएगा यार, साल दो साल आराम से चल जाए। मेरे को साल भर हो गया है और ऐसा लगता है अभी लिया है। आ, हर जगह लगा लेंगे चिक्स पर। और नेक्स्ट हमने यहाँ पे लिया है मस्कारा, मेबलिन का मस्कारा है। और मस्कारा लगाना हमेशा मैं भूल जाती हूँ, I don't know क्यों, बट मैं भूल जाती हूँ। मैं मस्कारा पर्सन नहीं हूँ, मैं काजल पर्सन हूँ। मुझे काजल लाइनर लगाना पसंद है। तो मस्कारा हमने लगा लिया। ये मस्कारा भी गाइस वन टाइम इन्वेस्टमेंट वाला है। आप चाहें तो मैं इसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी, आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। काफ़ी अच्छा मस्कारा है। मस्कारा मैंने अप्लाई कर लिया है दोनों इसमें। नेक्स्ट बाहर जा रहे हैं तो हमें सेटिंग स्प्रे तो यूज़ करना ही है ताकि हमारा मेकअप दो तीन घंटे तक टिका रहे। हुडा ब्यूटी का मैंने सेटिंग स्प्रे यूज़ किया है। और बाल मेरे ऑलरेडी कॉम हो रखे हैं, काफ़ी प्यारे लग रहे हैं यार, फ्लफ़ी फ्लफ़ी से हेयर लग रहा है, ऐसा लग रहा है मैंने हेयर कट लिया हुआ है, बट ना नहीं लिया हुआ, सिर्फ बालों को वॉश किया है। और then ये है। और अब सोच रही हूँ थोड़ा सा ज्वेलरी वगैरह वियर कर लूँ, तो ये वाला मैं सोच रही हूँ, तो चलो वियर कर लेते हैं। तो वो वाला मैंने वियर नहीं किया, मैंने दूसरा वियर किया। You can see guys, ये लॉन्ग चोकर और डेनिम शर्ट और इयररिंग्स और ये मैंने सीप वाली बैंगल्स पहनी, काफ़ी खूबसूरत सा रिजल्ट निकल के आया है। आप देख सकते हैं नीचे मैंने ये लहंगा वियर किया है। तो इसको आप गरबा नाइट में पहनेंगे तो इंडो वेस्टर्न लुक बहुत अच्छा रहेगा और फेस्टिव सीजन में आप इस लुक को कैरी करेंगे ना, डेफिनेटली बहुत अच्छा, मतलब थोड़ा सा अलग डिफरेंट सा। और ये आई मेकअप मेरा one of the best eye makeup है ना, उनमें से एक है, क्योंकि मुझे ख़ुद को काफ़ी प्यारा लगा। मुझे लगा था एक्सपेरिमेंट किया मैंने, बट काफ़ी अच्छा रिजल्ट है गाइज़। आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं अब जो भी वीडियो लेके आऊँ ना उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। You can see यार, मुझे इस आई मेकअप से प्यार हो गया, काफ़ी खूबसूरत सा मेकअप है। Thank you so much guys video को देखने के लिए। Bye bye and take care.